Hello students, welcome back to Magnet Brains, एक ऐसा चैनल जो प्रोवाइड करता है किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक 100% free education and quality education. Quality के साथ हम कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं। तो बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Unit 10 के बी पार्ट के language based questions. Unit 10 का बी पार्ट है the ship of the desert, जो कि थी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी स्टोरी। और इसी के प्रीवियस क्लास में हमने करे थे इसके टेक्स्ट बेस्ड क्वेश्चंस, यानी कि Worksheet में टेक्स्ट बेस्ड क्वेश्चंस ऑलरेडी हम प्रीवियस क्लास में कर चुके हैं। जो आपकी स्टोरी से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हो चुके हो सकते हैं वो हम कर चुके हैं प्रीवियस क्लास में। इस क्लास में हम करेंगे लैंग्वेज बेस्ड क्वेश्चंस जो कि होंगे grammar questions. Okay, grammar questions related to the story. Okay, तो हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की पर, अपने क्वेश्चंस की तरफ, क्योंकि हमारी बुक का नाम है द Marigold जो हम फॉलो करते हैं। तो चलिए सबसे पहली एक्सरसाइज, सबसे पहली एक्सरसाइज है आपका make as many as words you can from the within the given words. The first one has done for you. So आपको एक वर्ड दे दिया जाए, आप उसमें से बहुत सारे वर्ड्स बना सकते हैं। ये एक्सरसाइज हम ऑलरेडी प्रीवियस क्लास में कर चुके हैं, काफ़ी सारी क्लासेस में हमने ये एक्सरसाइज को इंक्लूड किया था और आज फिर हम इसको कर रहे हैं। तो हम ज़्यादा वर्ड नहीं बनाएंगे, थ्री वर्ड्स तो बना ही सकते हैं एक वर्ड में से। जैसे कि इन्हें रोरिंग में से इन निकाल दिया, रैन एंड रोर, थ्री वर्ड्स बनाए और तीनों मीनिंगफुल वर्ड होने चाहिए। ओके, ऐसे नहीं कुछ भी वर्ड बना दिया, it should be meaningful. Meaningful यानी कि कुछ मतलब होना चाहिए उन वर्ड्स का। ओके, सो अब हम करते हैं फ्रोनिंग। फ्रोनिंग में से हम क्या क्या वर्ड्स बना सकते हैं। सो, इसमें हम एक चीज करेंगे कि एक वर्ड आप बनाओगे, दो वर्ड्स मैं आपको यहाँ बना के दिखाऊंगी। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है फ्रोनिंग। फ्रोनिंग में से हम बना सकते हैं एफ को ले ले, ओ को ले ले और आर को ले ले, तो हमारा बन जाएगा फॉर। फॉर, ठीक है, फॉर एक वर्ड होता है ना। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट हम लेंगे जी, जी आर ओ और डब्ल्यू। अब देखो जी आर ओ डब्ल्यू, ये क्या होता है? ग्रो। ओके, कोई भी चीज ग्रो होता है, प्लांट ग्रो होता है, तो हमने एक और वर्ड बनाया जो है ग्रो। ठीक है, अब एक वर्ड आपको बनाना है और I can guarantee you there are many words जो आप इसमें से बना सकते हो। बहुत सिंपल सिंपल वर्ड्स अभी छुपे हुए हैं इसमें, तो आप आराम से यहाँ पे एक वर्ड और ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट है ब्लिंकिंग। ब्लिंकिंग, ओके, तो इसमें से आप क्या बना सकते हो? तो सबसे पहले बनाएंगे के I N G, के आई K I N G, जो क्या हो गया? King, right? K I N G. तो हमने किंग एक वर्ड फॉर्म कर लिया। किंग का मतलब होता है राजा। ओके, नेक्स्ट आप क्या बना सकते हो? सिर्फ और सिर्फ अगर आप ले लो आई और एन, आई और एन, तो आपका वर्ड बन गया इन। ओके, लाइक इनसाइड वाला इन, किसी के अंदर आप बोलना यानी इन, ठीक है। सो आउट का ऑपोजिट इन। तो यहाँ पे हमने दो वर्ड कितने सिंपल बना लिए, किंग इन। और भी बहुत सारे वर्ड्स बन जाएंगे जो आपको एक वर्ड आप अपने आप से बनाएंगे। नेक्स्ट हम आ जाते हैं वंडरिंग। वंडरिंग में आप क्या-क्या वर्ड बना सकते हो? तो हम लेते हैं R I N G, R I N G, जो क्या हो गया रिंग। रिंग जो हम हैंड्स में वेयर करते हैं, रिंग। ओके, और क्या बना सकते हो आप? और आप बना सकते हो ओ एन, ओ एन, जो कि है on. Okay, on off, button on करना फिर बटन ऑफ करना, वो वाला ऑन। ओके, सो आप ऑन भी बना सकते हो। एक और वर्ड आपको फॉर्म करना है। नेक्स्ट, नेक्स्ट है इंटरप्ट। इंटरप्ट से आप बना सकते हो P U T, put, P U T, put. Okay, put यानी किसी भी चीज को कहीं रखना, यानी you are putting something on that. Okay, next और क्या बना सकते हो आप? और बना सकते हो आप I N T E R, inter. Inter means होता है किसी भी चीज का बीच का पार्ट, यानी inter. Okay, inter, I N T E R. ठीक है, तो दो वर्ड्स मैंने बना दिए, एक वर्ड आपको और बनाना है। Very simple, you can make it by your own. So ये आपका होमवर्क हो गया कि एक एक वर्ड आपको इन वर्ड्स का और बनाना है, जो बहुत सिंपल से बन जाएगा, तो ट्राई जरूर करेंगे। ओके, चलो नेक्स्ट एक्सरसाइज पे चलते हैं। नेक्स्ट एक्सरसाइज क्या है? Write down the following phrases with apostrophe S one has done for you. So हमने ऑलरेडी this, हमने ऑलरेडी ये साइन के बारे में पढ़ा है कि ये साइन ऊपर लगता है और उसके बाद एस लगता है, तो उसका मतलब क्या होता है? ये साइन का मतलब तो होता है एपोस्ट्रोफी, ओके, और एस का मतलब क्या होता है? एस का मतलब अगर हम लगा देते हैं किसी भी नाम के बाद तो यानी उसका है वो चीज़, उसकी है वो चीज़, ऐसा मतलब हो जाता है उसका, ठीक है। और एपोस्ट्रोफी हम शॉर्ट फॉर्म्स क्रिएट करने के लिए भी बनाते हैं, बट यहाँ पे हमें शॉर्ट फॉर्म्स नहीं क्रिएट करने, हमें बस सेंटेंस में एपोस्ट्रोफी यूज करके उसे दोबारा लिखना है यहाँ पे। जैसे कि the wings of a bird, इसका क्या मतलब है? जो विंग्स हैं वो किसके हैं? बर्ड के हैं। इसी को इन्होंने दोबारा लिखा अ बर्ड्स विंग, ये इसका क्या मतलब है कि बर्ड्स के विंग है, अ बर्ड्स विंग। ओके, तो एपोस्ट्रोफी के साथ उन्होंने लिख दिया। Now we will write next sentence, the cat belonging to Kim, the cat belonging to Kim. कैसे लिखोगे इसको?
क्या मतलब है इसका कि जो कैट है वो किसकी है? किम की है। तो कैसे लिख दोगे? Kim's cat. Simple, Kim's cat. कितने बड़े सेंटेंस को मैंने कितने छोटे से लिख दिया, और मतलब वही है कि किम की कैट, किम्स कैट। ठीक है, next, the sweets belonging to children. जो स्वीट्स हैं वो चिल्ड्रन की हैं, तो कैसे लिखोगे? Tell me how you are going to write. Children's, children's sweet, apostrophe with S, children's sweet. Okay, next बताओ, the car belonging to Ravi, कैसे लिखोगे? Yes, very good, Ravi's car, Ravi's car. Next, the house belonging to Tina, तो कैसे लिखोगे? टीना's हाउस। ठीक है, तो ये हमने अपोस्ट्रोफी के साथ लिखा और सेंटेंस कितना छोटा हो गया और कितने इजीली हमने लिख दिया। इन दोनों का ही मतलब एक है कि cat, the cat belonging to Kim, Kim's cat. Cat किसकी है? किम की है। ठीक है, simple. Next exercise, next exercise क्या है? Choose the correct helping verb. Okay, helping verb आपको करेक्ट चूज करना है from the bracket and complete the following sentences. अब आपके पास ब्रैकेट में बी, बीन और बी, बीन और बीइंग है। ठीक है, इनको आपको करेक्टली यूज करना है। चलो अब रीड करते हैं sentence. Dash careful while crossing the road, तो क्या आएगा? Dash careful while crossing the road, तो आएगा be, be careful while crossing the road. क्या आएगा? Be careful while crossing the road. Next, you are dash very foolish to believe a liar like Roma. You are being, you are being very foolish, you are being very foolish to believe a liar like Roma. Next, dash polite to your classmates. Dash polite to your classmates. क्या होगा answer? B. Be polite to your classmates. Be polite to your classmates. ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है? My father was tired, he had dash working late in the office. My father was tired, he had been, इसमें क्या आ जाएगा? He had been. Okay, तो यहाँ पे आपको लिखना है been. He had been working late in the office. Next, Dhruv gained weight as he had dash overeating. Dhruv gained weight as he had been. Again been ही आएगा, had के साथ been ही आता है ज़्यादातर। अगर had है तो उसके साथ been ही आएगा। यहाँ पे देखो had था तो क्या आया? Been. He had been overeating. Next, we should dash obedient to what our parents say. We should be, we should be obedient to what our parents say. ठीक है, तो ये भी हो गया। ये तीनों फॉर्म्स हैं बी, बीन और बीइंग जो यूज होते हैं डिफरेंट डिफरेंट जगह पर। जैसे कि हमने वी शुड बी, अगर कोई बात सिर्फ कह रहे हैं तो बी आता है। हमने बीइंग कहाँ पे लगाया था? जैसे you are very, you are being very foolish, जब कोई चीज़ हो ही रही हो तो हम लगाएंगे बीइंग। ओके, तो ये हैं कुछ सेंटेंसेस जिसमें हमने बी, बीन और बीइंग यूज करना सीखा। नाउ नेक्स्ट, नेक्स्ट है draw lines to match the following words with more interesting alternatives. Okay, so यहाँ पे जो वर्ड्स है ना, इन्हीं को आप बहुत और अच्छे वर्ड्स में कह सकते हो। ओके, यानी कि hungry is also English, but एक और अच्छी इंग्लिश वर्ड आपको यूज करना है हंग्री की जगह, तो आप क्या बोलोगे? आप बोलोगे I am very hungry, but उसी की जगह आपको किसी पे इंप्रेशन जमाना है तो you can also say I am very starving. Starving का मतलब भी होता है कि हंग्री हो, बट अगर अच्छे वर्ड्स हम यूज करते हैं तो लोगों को क्या लगता है कि wow, they are using a very nice words, good words. Okay, so यानी कि they have a good English, they know good English words. तो आप यहाँ पे वैसे ही वर्ड सीखोगे कि हंग्री को हम और क्या कह सकते हैं, हंग्री को हम कह सकते हैं स्टार्विंग। क्या कह सकते हैं? स्टार्विंग। ठीक है, तो hungry means starving, starving means hungry, right. Tired, tired, I am very tired today, उसको क्या लिख-, बोल सकते हैं? I am very exhausted today. Okay, तो अच्छा लग रहा है ना बोल के, because there is a good words for every word. ये सिंपल वर्ड्स हैं और ये उनके अच्छे वर्ड्स हैं। ओके, सो टायर्ड का मतलब हो गया एग्जॉस्टेड, तो यहाँ पे मैच कर दीजिए एग्जॉस्टेड से। Next, nice, you are very nice, you are very nice to meet you, lovely meeting with you. Okay, तो नाइस को हम मैच करेंगे लवली। नेस्टी, ओके, नेस्टी को आपको करना है हॉरिबल। कोई भी चीज़ बहुत, अ, हॉरिबल होती है ना, खतरनाक सी होती है, you can say this is very nasty, this is very horrible. ऐसा कैसे कर सकते हो, this is very horrible. Okay, so nasty. Scary, scary का कैसे होगा? स्कैरी यानी टेरिफाइंग, स्कैरी यानी बहुत डरावना, तो आप स्कैरी की जगह बोल सकते हो it's very terrifying. Okay, so ये रहा आपका टेरिफाइंग। ड्राई, ड्राई को आप यूज कर सकते हो as a parched. Okay, wet, dry का मतलब सूखा यानी पैच्ड, वेट मीन्स गरा, गीला, ठीक है, तो यानी कि drenched. It's very wet, you can also use it's very drenched. Okay, next funny, funny यानी हिलेरियस भी बोल सकते हो, it's very hilarious, it's very funny. Okay, so like this you can match and learn some good words for each and every word. Okay, so you have to learn these words कि आप इनकी जगह पे ये वर्ड्स का यूज करना स्टार्ट करो।
Okay, so this is very interesting exercise and with this we have completed the worksheet for unit 10 का B part जो था the ship of the desert, उसके grammar questions भी हमने complete कर लिए हैं। और with this completion हमारी पूरी worksheet भी complete हो गई है from unit 1 to unit 10। हमने हर एक unit के grammar questions भी करे हैं और हर एक unit के text based questions यानी कि आपकी जो भी poem है story related questions भी करें। तो this worksheet is very helpful for you students because ये आपके लिए पूरा भरपूर एग्जामिनेशन का इसमें भरपूर चीज़ें हैं कि आप यहाँ से प्रिपेयर कर सकते हो। Grammar as well as text based questions, यहाँ पे आपको सब कुछ सीखने को मिल जाएगा। तो आज हमारी Worksheet भी कंप्लीट होती है, full worksheet for class 3rd English and the book we followed is Marigold. Okay, so इसी के साथ हम मिलेंगे in our channel Magnet Brains, जो आपका फेवरेट चैनल है, बस उसके साथ स्टे ट्यून।